कर दिन आनी कहीं नहीं है कि पता कर दो देखो है कि सब्सक्राइब कि नोंबर में एक्जाम के दिन तो नहीं है किया एक्जाम तो क्यों छोचेगा एक्जाम बात साधी रखवाद नहीं है तो ठीक है मूरत तो आगे पिछे भी होता है न चल्वाजओ फड़फट हेडिंग लिकेंगे लोग लास्टाइम तक हो गया था न कहां तक डिम डिविडेंट हमारा कवर हो गया घर पे जाके रिवाइच किया था किया था सर्थ लेकिन क्या हम बताए चल्व रिना जी आप कहां भी साधी रखवाद रखवाद चल्व फड़फट पर टिक नया चैप्टर नया टॉपिक स्टार्ट करते हैं लोग क्या बहुत आसान टैक्स सेशन ऑफ अग्रिकल्चरल इंकम आजो फड़फट टैक्स सेशन ऑफ अग्रिकल्चरल इंकम एक चीज़ हो Esad एक शॉल्ट आता है जैसे ये ऐखोч़ को आपको दिखा तो ये इस चुट का ही है ये सारान्स है ठीक है शारान्स मतलब क्या है संवरी है तो मैं प्रॉाइट कर दूँगा इस च्हीं है क्या सारा कश्र की आपको इस ट्रूट को कुछ आपको इस जितना उब से भी समराइज वे तो हम कराई देते हैं at the time of class इसका भी समराइजेशन हो जाता है GST में maximum 40 point में GST आपका complete हो जाता है तो जब GST आएगी तो वहाँ पे हम लोग कवरेंगे लेकिन हाँ उसके पहले तो detail करना ही करना पड़ेगा बीना detail कुछ possible नहीं है तो agriculture income पे आते हैं हम लोग के agriculture income बहुत आसान है सबसे आसान हमारा क्या है tax उससे आसान तो tax होता ही नहीं अभी तक बताना कौन-कौन से concept हम लोग ने cover दो क्या करना ना अभी धीरे-धीरे किवल concept को cover करना कि कि कितने इस चैप्टर में कितने concept थे उस concept को किवल point आ याद करो concept क याद करो फिर concept क्या है वो तो होई जाएगा दिक्कत हम लोग के साथ क्या होता है पता है पूरा को पूरा एक साथ लेकर revision बैठना शुरू कर देते हैं अगर आप concept क्लियर है तो what will be the concept in chapter number 1 यह याद होना चाहिए अब जैसे अगर chapter 1 की बात करो what will be the main आपका concept क्या क्या है chapter chapter 1 में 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 objective क्या होता है हमारा दो ही चीज़ है एक तो competition अब total income and tax liability अब अगर मैं tax liability को compute करने जारो तो first of all हमें क्या चाहिए बताना हमें वहाँ पे देखने से normal income और क्या देखना होता है बताना special income की tax rate आपको define किया गया है अगर LTCG under section 112 है तो कितना हो जागा 20% 112A है तो बताना 10% लेकिन 10% तब एक लाग से क्या होगा जाधा होगा अगर short term capital gain 111 एक ही मैं बात कर लूँ तो कितना हो जागा हमारा 15% हो जाएगा और अगर casual income की बात करूँ तो उस पर tax का rate कितना हो जागा 30% और एक आपको और याद होना चाहिए एक हम लोग ने tax rate कर रहा है था जागा अचा 78% में ना tax rate कितना हो रहा था 60% और surcharge कितना था 25% इसका और जब total कर दिया तो उस पे हैक लग गया था कितना 4% और इन में कौन-कौन से income होती है unexplained credit वाली income है cash credit unexplained investment अगर कोई है या फिर आपने investment books account में कम दिखा कर रखा हुआ है या फिर हुंडी का कोई payment या receiving है वो हमारे कहां पर cover हो जाते है यहां पर हाई अब यह आता है कि से normal income पर tax rate कैसे निकालेंगो उसके लिए 2 rate है आपका एक तो default scheme है और एक कौन सा है shift out scheme है shift out scheme हमारा कहां पर tax rate दिया गया है finance act में और default वाला 115 BAC में दिया हुआ है अगर question आपकी exam में silent है कि कौन सा method आपको follow करना है तब हम क्या करेंगे बताना हम क्या करेंगे फिर बताइए हम उस case में क्या करेंगे हम 115 BAC को follow कर लेंगे 115 BAC और दिन उसके बाद अगर आपको shifting out दिया तो then you have to follow the shifting out बताना इसे और इसे अगर हमारे पास tax amount आगया तो फिर हमारे पास एक concept आता है कौन सा rebate का rebate के अलावा कौन कौन सा और concept सीखा था हम लोग ने surcharge का और कौन से concept सीखा था marginal marginal relief का और फिर finally क्या लग जाता है है और इन सब को add कर दे तो क्या बन जाता है हमारा tax liability बन जाएगा अब एक एक चीज अगर marginal relief की बात करें तो marginal relief कैसे compute किया जाएगा इसका concept हो गया अब बताना अब जैसे ही आप point को note कियागी सर यह यह चीज़े हमें cover करना है जैसे ही point को note करेंगी कि यह चीज़े cover करना है immediate this point में आपको याद ही नहीं आ रहे कि यह कैसे होता है तो उसको फिर क्या करो आप रिकावर करने की कोशिश करो रिकॉल करो फिर उसको याद करने की कोशिश आपको टाइम नहीं बरबात करना कि ज़र डेली हम यहीं रिवीजन कर ले कंसिप्ट वाइस हमने लिखा यह कंसिप्ट हमें नहीं आ रहा है कि सर क्या चीज़े होती है नेक्स आजो इसके बाद अगर मैं सर्चार्ज की बात करो तो इसमें कुछ कंडिशन थी कि अगर चार तरह की इंकम है तो उसमें मैक्सिमम आपके सर्चार्ज करेट कितना होगा 15 परसेंट और देन उसके बाद अगर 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 बात करूँ तो नॉर्मल केस में रिवेट हमारा 115 BAC में मैक्सिमम कितना है 25,000 है और अगर फाइनल सेक्ट की बात करो तो कितना हो जगा 12,500 है लेकिन दोनों ही केस में उसकी टोटल इंकम 7 लग एक केस में 7 लग से जाधा नहीं होनी चाहिए और साथ में इंडिविजुल और क्या होना चाहिए रेसिडेंट जाए तभी आपको यह आपको benefit मिलेगा लेकिन हा आपके 115 BAC में रिवेट की केस में गर 7 लग से ज़्यादा भी आपकी इंकम हो जा रही तो भी आपको रिवेट मिल जाता है जितना आपकी 7 से ज़्यादा income जा रही है उस से ज़्यादा आपको tax देने की requirement नहीं है अगर income ह मारी साथ लिग 10,000 है और हमारी टैक्स लिडिटी सपोच करो 7 लग 26,000 आ रही है तो हमेइ 16,000 का क्या मिल जागा debate मिल जागा 10,000 है प्रदेका टैक्स पर की करणा पड़ेंगा यहां तक सारह का सारी चीज़े हमारे चैप्टर नंबर बन में हो गए था and then हम लोग cover किया थे dividend dividend बताना हमारे share holder के लइए क्लिए क्या हो जाता है? Income है और वो income कहाँ पी दिखाया जाती है, share holder के income from other sources में दिखाया जाती है और income from जो other sources में जाएगा एज़ जे क्या दिखाया जाएगी? normal income दिखाई जाएगी जब वो normal income दिखाई जाएगी क्या उसके against में कोई deduction मिलेगा ने उसके against में कोई deduction आपको allowable नहीं है लेकिन हाँ अगर मान के चलो आपने share को purchase किया है loan लेकर loan लेकर share को purchase किया गया है loan लेकर share को purchase किया गया है तो जितना उस loan पर आप interest पे करेंगे वो interest के against आपको क्या मिल जाएगा deduction मिल जाएगा लेकिन maximum जो आपको deduction मिलेगा वो 20% of the dividend amount या फिर क्या होगा interest whichever is lower उन दोनों में जो कम होगा ये कर लिया था इसके अलावा बताना हम लोग ने cover किया था deemed dividend का concept अगर मान के चलो हमने कोई भी assets shareholder को provide किया है free of cost दिया हुआ है तो बताना जो भी assets हमने दिया हुआ है वो हमारी लिए क्या बन जाएगा डिम dividend बन जाएगा लेकिन एक चीज़ और ध्यान दखना है कि fair market value के अलावा डिम dividend की amount हमारी profit से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए accumulated profit से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए company की accumulated profit जितना भी है उससे ज़्यादा shareholder के हाथ में डिम dividend नहीं बन सकता है नेक्स हमारा कि अगर liquidation हो रहा है तो उस समों कोई asset को distributed किया जा रहा है या कोई bonus share, किसको bonus share दिया जारह है equity preference को हमारा dividend नहीं बनेगा preference को जो दिया जा रहा है वह 9दी क नहीं बनेगा नेकिन equity or preference कमपनी में 10% से ज़्यादा सेर होल्ड किया हुआ है तो उसका हम eligible equity shareholder बोलते हैं और eligible equity shareholder अगर company से loan लेता है तो वो loan की amount क्या बन जाएगा deemed dividend बन जाएगा in the hand of क्या in the hand of shareholders clear या फिर उस shareholder ने जिसने 10% होल्ड किया हुआ है company का equity shares वो किसी और भी concern में 20% ने उससे ज़्यादा होल्ड किया है और वो concern उस company से कोई loan ले रही है तो बताना वो concern के हाथ में क्या बन जाएगा dividend बन जाएगा और एक last point था कि जो eligible equity shareholder है उसके भीयाप पर किसी ने loan लिया हुआ है तो बताना eligible equity shareholder के हाथ में क्या हो जाएगा वो taxable हो जाएगा as a dividend dividend यहां तक बताना सारी चीज़े हम लोग का clear हो गया था next आते हैं CSR look next point को ध्यान रखना है एक last और most important हमारे चलने जा रहा है that is the agriculture income अब यहां पर आना यह बताना कि जो आपकी income होती है ना वो income तीन तरक income होती है एक होती है exempt income एक होती है non taxable income एक होती है taxable income exempt income non taxable income और कौनसी income taxable income जो tax liability find out किया जाएगा always be on taxable income exempt income non taxable पे कभी भी tax नहीं लगाई जा सकती है वो income SEC की income तो है बट उस income पे कोई tax नहीं लगाई जाएगा अब यहां पर सर यह बताईए exempt और non taxable में क्या different हो जाएगा non taxable income वो income है जो income tax act के दाएरे में आएगा ही income tax act के दाएरे में जो income नहीं आ रही है वो income हमारी क्या हो जाएगी non taxable income हो जाएगी यहां तक clear अब जैसे आपका मान के चुरू सपोर्ज करो एक बंदा है अमेरिका का बंदा है अमेरिका का बंदा है वो अमेरिका में रहके इंकम कमा रहा है वो एक दिन इंडिया में आता है और इंडिया से चला जाता है इंडिया में आते हैं इंडिया से चला जाता है इंडिया से कुछ उसको income हो जाती है कुछ income तो क्या उसकी पूरी income इंडिया में taxable हो नहीं जितना इंडिया में उसने income को क्या किया है कमाया है वो taxable तो जो इंडिया के बाहर income कमाया है that will be what non-taxable income मालब income tax act के दाइरे में वो income आएगा ही नहीं आएगा उसे हम बोलते है non-taxable income लेकिन जो exempt income है जो exempt है वो income tax के दाइरे में है बट किसी section की वजह से वो क्या हो चुका है बाहर हो चुका है किसी section की वजह से वो section 10 है 10 का हमारा list है section 10 हमारे बताता है कि यह यह income अगर आपने कमाई है इस पर कोई भी tax आपको तो आज हम आपे सबसे पहले लिखेंगे type of income on the basis of taxability लिखेंगे types of income on the basis of taxability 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 जज हम हमें चल्याएप्याय जह हम हमाईगे लिखेंगे प्रस्तुर्ट याश्या मेँ लिखेंगे लिखेंगे non-taxable income, exempt income और taxable income non-taxable income not cover under income tax act 1961 इसको कहां पर cover करें हम लोग जब section 5, 6, 7, 8, 9 होगा residential status वहां पर detail में cover होगा अच्छ चोब दिन आपकी टैक्स की क्लास रहेगी और टीज़े, थास्टे, सेटर्डे आपकी एकाउंट की क्लास दस से साड़ी क्यादा आज से दस, दस से साड़ी क्यादा कि सिद्धान आपको बोध कुट रिक्जाम देना न हाँ, मैं मैं से बात कर लोगा, हो सकता है, उनका उसी टाइम रहता है, टीटिस में बात कर लोगा मैं, मैं उनको फिटान बसा दूँगा चल हो गया यह आपका है थार्ड चिप्टर और इसके बाद हम इस्टार्ट करेंगे सेट आफ एंड कैरी फॉर और दिल लॉसेज झाल मैं मैं यह एंड कर लोगाएष कर दोगा आपयों है नो अच्ते रिए बाहरा है, रहे हैंगे नहीं, तो रहे हैंगे विए रहे हैंगे तो विए कि तन्ट अचेह फिए। it always be part of the total income of the SEC types of income on the basis of taxability non-taxable income taxability के basis पे income तीन तरह की है taxability के basis पे अगर हम बात किरें तो income तीन तरह की है एक कौन सो हो जागा non-taxable exempt और कौन सो हो जागा taxable income taxable income बताना non-taxable income income not cover under the income tax act 1961 मतलब वो इंकम जो हमारी income tax act में cover ही नहीं है अब सब पोज करो हमने आपको एक charging section कराते है section 4 any person whose total income exceed क्या maximum amount not chargeable to income tax is known as SEC liable to pay tax in the assessment year at the rate or rate prescribed in the finance act or income tax act अब ये बताना हमे maximum amount not chargeable to tax क्या है वो धाई लाग रुपे तीन लाग रुपे या पांच लाग रुपे मेरी income है सपोज कुरी डेल लाग रुपे मेरी income है डेल लाग रुपे बताना क्या में income tax act के दाइरे में हूं की नहीं तो इस income जो आपका डेल लाग है that will be non taxable income non taxable income हो गया क्योंक हूँ income tax के दाइरे में है ही नहीं अच्छे ये बताना हमे exempt income क्या है exempt income exempt income हमारा क्या बन जाएगा it is income of SSE but taxable as per the income tax act 1961 it is income of SSE ये income of SSE है but not taxable as per income tax act 1961 SSE की income है लेकिन वो income tax act 1961 के according वो taxable नहीं मानी जाएगी उस पर tax नहीं लगाए जाएगा it is also known as tax free income इसको हम किस नाम से बोलते हैं tax free income के नाम से exempt income is not part of total income of the SSE what is the meaning of not part of the total income not part of the total income total income का part नहीं है बना 5 हेट की हमारी जब income होती है तो हमारा कभी भी exempt income उस 5 हेट की income add नहीं होगा कभी भी आपके amount बाली जो exempt income की जो amount होगी can never be added with the taxable income this income is considered as income of SSE जो exempt income में SSE के तो income है but not part of the total income यहाद क्लियर होगी चीज़ है अब यहाप आते हैं इन दोनों को ध्यान से समाज़ पाए exempt or taxable income which is taxable as per income tax act 1961 it is known as taxable income it shall always be part of total income of the SSE अच्छे यह जो income है ना यह जो income है 90% इसकी income section 10 में define किया गया है section 10 में बताया गया है कि आपकी यह यह income पे कोई tax नहीं लगाया जाएगा section 10 में आपको बताया गया कि इस income पे कोई tax charge नहीं किया जाएगा अब यहाँ पी क्या है दोको whenever दोको दोनों के लिए हमने लिखाया कि whenever total income is computed by SSE the exempt income is also shown but not in amount column अब दोको जैसे कि क्या है कि अगर मैं 5 head की बात करूँ तो पहले head कौन से आ जाती है income from salary then कौन से आती है हमारे पास income from host property, income from PZBP, income from capital gain और other sources अब मान के चलो income from PZBP हो या HP हो उसमें tax civil income भी हो सकता और exempt income भी हो लेकिन अगर exempt income है तो दिखा दो compute करते समय दिखाएंगे दिखाना है but amount के value में column हमें क्या दिखाना है 0 सर ऐसा क्यों है अगर हम वो income नहीं दिखाएं support करो मेरी income हो गई आज 2023 और 2024 में मैंने 10 लाग रुपए कमाया और 10 लाग रुपए ये income क्या था मेरे लिए बोलो exempt था और हम ने याथ असको दिखाया ही निए रिटन में दिखाया ही निए income एक्जमत इंकम हों था हम ने दिखाया ही निए exam था हमने दिखाया निए और इस से support करो हमने कोई property खरेद लिया इस income से और जब ये property को मैंने पांज साल बाद बैचने गये बेचने गए तो बेच दो दिया हमने जो इस पर income आया थो वो income tax भी जमा कर दिया लेकिन एक question marks आ जाएगा क्या कि ये आपने जो property खरीदा था किस पैसे से खरीदा था undisclosed क्या बन जाएगा हमारे लिए investment या undisclosed income का क्या बन जाएगा part बन जाएगा बलब exempted income दिखाना तो ही है दिखाना है बट उस income पर कोई tax आपको applicable नहीं होगा तो यह ध्यान रखना है तो यहाँ पर हमने क्या किया है whenever जब भी हम total income compute करेंगे whenever total income is computed by SEC the exempt income is also shown but not in amount column amount की column में नहीं दिखाना है लेकिन आपको दिखाना तो ही है clear both income are divided into five cents both income both income मतलब salary भी exempt हो सकता है और salary taxable भी हो सकता है HP exempt भी हो सकता है HP taxable भी हो सकता है PGBP taxable भी हो सकता है Capital gain एक्जम्ड भी हो सकता और capital gain taxable भी हो सकता है वहलों बोथ income is divided into 5 head 5 head में divide किया जाएगा तो आज वहाँ पर फट फट लिखेंगे एक example लिखेंगे एक example पिछा compute total income in the bracket taxable income आप में से इसे from the following information from the following information आएषब एक फट लिएस्ट झाल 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 कंप्यूट टोटल इंकम टोटल इंकम मिन्स क्या? टैक्सेबल इंकम आप मिस्टरी जे फ्रॉम दी फॉलोर इंफानिक्स इंकम फर्म सैलेरी एंक्सेबल कितना है? taxable वाला कितना हो गया फिर income from exempt है कितना exempt यहाँ पर दिखा दिया taxable है तो कितना 2,50,000 इसी तरह income from other sources यहाँ तक समझ मही चीज़ है total कितना हो गया 14,000,000,000,000 डिड़क्शन और यह total income यहाँ तक clear total income को compute करते समय अगर exempted income है तो exempted income तो दिखाना है और amount के column में आपको क्या कर देना है exempt कर देना पड़ेगा यहाँ तक clear next आता है यहाँ पर next अब आते हम लोग कहाँ पर section 10 की section 10 subsection 1 section 10 subsection 1 हमारा क्या कहता है agriculture income क्या कह रहा है agriculture income agriculture income agriculture income agriculture income from outside India agriculture income from outside India और agriculture income from India अब इंडिया से कर कोई agriculture income है तो fully क्या हो जगा हमारा exempt हो जब देखो एक agriculture income की मैं बात करूँ agriculture income होता क्या है अब जैसे मैंने क्या किया support करो I'm a farmer मैं क्या करूँगा सबसे पहले agriculture land की खुदाई वो आई जुताई करूँगा फिर इसको आज सीडिंग करूँगा सीडिंग करने के बाद क्या होगा हमारे पास जो भी agriculture produce होंगे जो भी अनाज होंगे उस अनाज को हमने बेचा बेचने से हमें जो भी फायदा हुआ है That income will be known as what agriculture income? सुनो कैं? बहुत आसान है जान से समझना है. हमारी टोटल इनकम कितने हेड में होते हैं? पाँच हेड में, सुनुटाइघू सपोर्च करों ये agriculture land का एक टुक़रा है, ये agriculture land है इस agriculture land पे हमने क्या किया? अनाच को बुवाई कर गये और ये हमारे पास क्या क्या अप्रिकल्चर प्रोडियूस आगे ये बता ना जब हमने बुवाई किया खुदाई किया जुताई किया और साथ में जो 20 खरीदे होंगे क्या मेरी कॉस्ट लगी होगी क्या नहीं लोगी यस पांच लाख रुपे कोस्ट लग गई और जब यह अनाज क्या हुए सर पैदा हुए अनाज जब उग गए है ग्रो हो गए है तो इसको कटाई करके हमने क्या कर दिया सिल कर दिया आठ लाख रुपे में बताना what is my income आठ लाख रुपे तोटल selling price of the क्या है agriculture produce minus cost of क्या है agriculture produce तो 8-5 income कितनी होगे बताना 3 लाख रुपे यह income हमारा business income है कि other income है business income है लेकिन agriculture income है कि नहीं है yes agriculture income में कौन सा income है business income है यहां तक clear हुए चीज़ है अच्छा यह बताना जब मैं इसकी कटाई करा रहा था या जब मैं इसकी बुआई करा रहा था तो लेबर होंगे कि नहीं होंगे तो यहां पे लेबर आए और उन्होंने किया काम करना सुरू किया और उनकों हमने payment कर दिया 10,000 रुपे पर्मन की हिसाब से एक साल में कितना payment कर दिया बोलो 120,000 क्या वो लेबरों के लिए इंकम है की नहीं है क्या वो लेबर के लिए जो इंकम बन रही है पीजी बीपी इंकम है क्या नो सालरी इंकम है तो सालरी इंकम इन दे फॉर्म आप एग्रिकल्चर इंकम भी हो सकता है कि नहीं येस हो सकता है यहां तक clear हुए चीजा है तो मतलब आपका मैं क्या कर दूँ exempt income के अगर मैं बात करूँ तो उसके भी हेड कितने होते हैं 5 हेड होते है clear हुए चीजा है 5 हेड होते है रो 5 हेड में income from salary भी हो सकता है income from other sources भी हो सकता है income from क्या हो सकता है capital gain भी हो सकता है और income from PGBP भी हो सकता है house property भी हो सकता है clear हुए चीज़े sir ऐसा क्यों है भी मैं करूँगा तोड़ा सा detail में इस बार पहले ना तोड़ा सा कम कर रहे थे इस बार तोड़ा सा detail करूँगा और एक ना यहां पर exemption इस बार आप लोग की course के लिए नहीं है इस finance act में तोड़ा सा agriculture income में exemption की भी amendment की बात हुई है यहां पर आजो यहां तक clear हुए चीज़े अब यह बताना यह जो agriculture land है land को ही मैंने बेच दिया agriculture land को मैंने बेच दिया agriculture land को मैंने बेच दिया तो बताना exempt है कि taxable है यह भी हमारा क्या हो जाएगा exempt हो जाएगा लेकिन बेचने से जो income आई होगी क्या वो salary income है क्या वो PGVP है capital income agriculture income is exempt income लेकिन exempt का मतलब यह नहीं है कि उसके head नहीं होंगे head होंगे किस head में होंगे यह भी important है that is the most important clear हुए चीज़े तो आते हम भी एक एक चीज़ को भी करेंगे लोग सब बाइफर्केट करेंगे यहाँ पर आजाओ और इसका इतना important है ना लोगों को लगता है कि है आसान लेकिन है बहुत important है और एक point अपी आपको समझाते है बताना agriculture income from India इंडिया से किसी भी कोने से agriculture income अगर है तो वो क्या हो जागा हमारा fully exempt हो जागा लेकिन अगर agriculture income outside इंडिया है outside इंडिया है तो बताना fully क्या हो जागा वो taxable और किस head में taxable होगा under the income from other sources clear हुए चीज़े मान के चलो Sri Lanka में मेरी एक land पढ़ी हुए Sri Lanka में मैं Sri Lanka में गया खेती किया खेती करके चला आया पांच लाग का नाज बेच के लगके चला आया इंडिया पताना वो पांच लाग रुपे income from agriculture agriculture in India या outside इंडिया तो वो पांच लाग taxable in India और नाट yes taxable in India किस हेड में taxable होगा under the head income from other sources यहा तो clear हुए चीज़े तो दो चीज़े आपको ध्यान रखना है agriculture income in India that always be exempt income and agriculture income outside India that always be taxable income when income is taxable income part of the total income or not yes but exempt income is not part of the total income एक example नोट करेंगे लिखेंगे compute total income of Mr.D.J compute total income of Mr.D.J from the following information for previous year test 24 and assessment year 24 परचीज so you झाल झाल कोई कुसरे अग्रिकल्चे इंकम इन स्री लंका अग्रिकल्चे इंकम इंदिया थस लाग और फांच RAW कुपूट टल इंकम अफ मिस्ट इस हे एज यह थैजस- चौबिस अस्समेंट इर है इसका चवबिस और बच्शे कितना अचरहे बताई पाच लाग, agro income in India कितना हो गया, exempt, बत अना gross total income कितना हो गया, पाच लाग, and deduction निल total income कितना हो गया, पाच लाग, या था clear हो इचेजे, next अच्छा, लेक, compute total income of Mr. D.J. from the following information, चीकर बाशनि, हम प्रेश्टियर 23-डीपरी फे अर्वे जूप्रि både कुझ 0%. अर्च्सेंट ये ये ट्वेफे़्टी ये अर्वेkol currently इसंतियर 2225 and assessment üे 24 25. इसंतियर 25 ते often अगे docस्ट्टलेकृनाएं मेडेलाइ मेन कर दो ए्टेटेश प्रफूत्य प्रफूत्यस फ्रह रेन्स कार्लाइट्डू जियुग्ए आटामा प्रफू puckू भांका र्र्राक डिंदूर्राई रूनाच वहते मे Cel Solid przy रखूए zwischen झाल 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 compute total income of Mr JG from the following information's. बताना हो गया कितना रहें सा सॉलुशन जा करेंगे कमपूटेशन और टोटल इंकम कमपूटेशन और टोटल इंकम क्या लिखें इंकम फ्रॉम अदर सोर्सेश इंकम फ्रॉम अदर सोर्सेश कॉन सो जाएगा एंकम कहाँ पर है in सिरी लंका टैक्सेबल यह एक्जंट टैक्सेबल कितना हो जाएगा पाँच लाग बताना एंकड़ो एंकम इंडिया एक्जंट हो जाएगा कितना सात लाग पचास अजाब यहाँ पे लिख दिया हम ना एक्जम्ट बताना डिविदेंट इंकम इस टैक्सेबल और एक्जम्ट टैक्सेबल चाल लाग लास्टी चैप्टर हुआ था हमारा डिविदेंट कोई भी होगा सेरोल्डर को रिसीब्ट हो रहा है तो क्या हो जाएगा वो टैक्सेबल विनिंग फ्रॉम लोटरी कैजूल इंकम है कितना हो जाएगा दो लाग पचास हजार और टोटल इंकम हमारे पास कितनी हो गए ग्यारे लाग पचास हजार यहां तक बताना किसी को डाउट है अचा किया म हम tax liability भी find out कर सकते हैं अब बताना यह जो टोटल इंकम हमी 11,50 है में tax liability भर find out करना हो अंडर दी क्या shifting out scheme shifting out का मतलब optional scheme तो आप find out कर सकते हैं चलो फटाफ़जर गफ़क्ट करेंगे tax liability compute tax liability tax liability also बताने क्या करेंगे हो जेगा हमारा एक मिनिट अब यहाँ पर रुकना है बच्चा भी यहाँ तब क्लियर होई चीज है किसी गुड़ा उटा है नेक्स्ट आचो सुनो अब यह बताना हमे बताना क्या हो जाएगा और एक्जबट है अब यहाँ प्याता है एक कंसिप्ट है एक कंसिप्ट है है पार्शली इंटिगरेशन इन केस आप क्या अग्रिकल्चर अब दिहां से करना है देखो क्या करें पॉइंट नबर टू आइस पर दे इंकम टेक्स एक दिएकth 1961 अग्रिकल्चर इंकम इस फुल्ली क्या एक्जंकट कॉन सी वली बात कर रहे हो अग्रिकल्चर इंकम इंडिय आओटसाद इंडिया इन इंडिया बट बट इंपोर्ट अध्ट आइम्टरी चॉइंच क्या किल्चर इंकम क्या क्या कई रहें तुब सब्सक्राइब यह जब मादक है करेंगे उस समय वो income क्या रहेगा हमारा exempt income मानी जाएगी लेकिन जैसे हम tax liability compute किये करेंगे उस समय ये income क्या बनने वाली हमारी taxable income बनने वाली एक benefit मिलने वाला है आगे कह रहे है but after satisfying the following condition and this process after following the satisfying condition this process is known as partial integration of क्या agriculture income partial integration का मतलब है कि full agriculture income पे tax नहीं लगाई जागी कुछ partial portion पे agriculture income लगाया चागता indirectly अब या पे थर्ड कर रहा है partial integration in case in case of क्या agriculture income agriculture income is exempt from tax but for computing tax liability such agriculture income is considered as taxable taxable income after satisfying the following condition अजया एक्चेस और है कि ये partial integration आपको तब लगाना है जब ये condition satisfied होगी condition number one क्या है ACC must be individual HUF, AOP, BY or HEP समझ में चीज है and the second condition agriculture income must be more than rupees how much 5000 and third condition non agriculture income must be more than basic exemption limit basic what is the basic exemption limit धाई लाख तीन लाख और पांच लाख यहां तो clear लेकिन अगर default scheme है तो तो आपे धाई लाख तो रहेगा ही नहीं कितना हो जाएगा वो तीन लाख हमारा basic exemption limit हो जाएगा यहां तो clear अगर ये तीन condition satisfied हुआ तो फिर आपको क्या apply करना पड़ेगा partial integrations और कुछ है नहीं partial integration कुछ भी नहीं partial integrations अब ये तीन condition पहले आपको ध्यान रखना है तीन condition अगर satisfied हुआ तो ही आपको agriculture income पह partial tax लगाना है otherwise आपको partial tax लगाने की कोई requirement नहीं है तीन condition कौन कौन सा ACC must be what individual HOF AOP BYO AJP and the second condition उसकी agro income from the India should be exceed rupees how much 5000 and non agro income should be exceed rupees how much basic exemption limit अगर ये तीन condition satisfied हुआ तो ही आपको क्या करना है partial integration करना है और बहुत आसान है partial integration करना है अदो को partial integration होता कैसे है क्या टैक्स निकाल दो इस पर टैक्स निकालो agro plus क्या non agro what is the meaning of non agro what is the meaning of non agro salary and other taxable income but not special income but not special income agro income but not special income यहां था clear करें कि agro plus non agro को total कर लो agro non agro को total कर दो उस पर tax निकाल दो point number a फिर basic exemption limit को ले लो और plus agro income को add कर दो उस पर tax निकाल दो दोनों को minus कर दो अभी आपकी tax amount बनेगा अभी आपका tax amount बनेगा और इसमें फिर add कर दो tax on special income और फिर rebate जैसे प्रोसेस करते हम लोग वैसे करेंगे यहां था example note करेंगे लिक केट लिक केट चैलोगी लिक निक कॉंपर निकम उत्री आप मिस्टरीज आप प्रिविस यह प्रिए यह था computer total income of Mr.E J for previous year 152 शेस्ट चापिस from the following information compute total income of mister EJ for previous year तेश्चों बेस प्रॉम् दी फॉल्विंग इंफॉर्मेशन एग्र इंकम है 4,900 नॉन एग्र इंकम है 4,50 अल्सो कम्प्यूट नॉर्मल इंकम कम्प्यूट टैक्स लियाबिलिटी अंडर आप्शन इसकी अंडर आप्शन इसकी अच्छा एक काम करते हैं न हम लोग एग्र इंकम जो 4,900 दिया है इसको हम लोग कर देते हैं 10,000 रुपे एग्र इंकम है 10,000 चली भी हो गया अब यहाँ पर देखो कैसे करना है नार्मली बताना सबसे पहले तु कहले इनका कम्प्यूट कर दो टोटल इनकम चलो आज़ो आराम से साथ साथ चलो कोई दिक्कत नहीं है कम्पूटेशन और टोटल इनकम बताना टोटल इनकम एग्रो नौन इग्रो कोई हेड नहीं दिया है कोई बात नहीं है तो बताना एग्रो इनकम कितना होगे बताए 10,000 अब ही है मैं कोश्चन का जवाब दूँ यह अग्रो इंकम इनिडिया है कि ऑफसाइड इन्डिया अगर कुछ नहीं है तो क्या मानेंगे इन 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 कितने रुपै होगे बता ना 10,000 मतलब क्या हो जाएगा यह एक्जम्ट है टैक्सेबल एक्जम्ट हो जाएगा क्योंकि agro income in India क्यों हो जाएगा हमारा एक्जम्ट हो जाएगा and non agro कितना है non agro income 4,50,000 तो बताना total कितनी होगे income हमारे पास 4,50,000 यहाद clear खरा also compute normal income बताना यह 4,50 जो आ रहा है मेरे पास इन normal है की special है कुछ भी नहीं बोल ला है तो normal income कितनी होगे मारे पास 4,50,000 यहाद तक clear खराण compute tax liability क्या हम 4,50 पर directly compute कर दे बताना compute कर दें की नहीं अगर आपका तीन condition satisfied हो गया तो बताना हम क्या करेंगे partial integration के recording और वो तीन condition क्या है SEC अगर कौन है individual HOF, AOP, BY और AGP है साथ में उसकी income कितने से जादा है उसकी agro income 5000 से जादा है and third condition क्या होना चाहिए बताना उसकी basic exemption basic exemption limits से जादा क्या होना चाहिए non-agro तीनों condition को देखते है अगर वो तीन condition satisfied हो गया तो अभी तक जैसे हम tax liability compute कर देंगे वैसे नहीं बलकि किस तरह से compute करना है partial integrations तीनों condition चेक करते हैं लोग satisfied है की नहीं है SEC is equal to what individual पहली condition से and the second condition is what agro income is equal to how much 10,000 10,000 है क्या ये more than 5,000 है ये तो conditions से तीसरी condition उसकी क्या है non-agro non-agro का मतलब क्या normal income non-agro का मतलब क्या normal income कितने से ज़ादा होनी चाहिए basic exemption से ज़ादा होने चाहिए जो कि कितना दिया हो 4,50 is more than कौन से option से जा रहे हैं हम लोग देखो कौन सी scheme से जा रहे है optional वाला और optional में basic exemption की limit कितनी है 250,000 क्या ये तीनों condition satisfied or not अब बताना partial integrations integrations partial integration is possible or not is possible यहां तक clear समझ में चीज़े देखो दो चाहरा question में तो condition satisfied करूँ उसके बाद आद्यत पर जाएगे अब बताना हम क्या करें जब partial integration applicable है तो हम point number 8 देगे देखो कैसे करें tax on agro प्लस क्या non agro यह कब करेंगे जब तीन condition satisfied और तीन में से कोई एक satisfied हुआ बाकी ने हुआ तो यह नहीं करें फिर कौन सा केस normal जैसे करते चले आदे the last concept of the computing the tax liability इसके लावा और कोई concept नहीं है compute करने के tax liability clear वोई चीज है बताना tax on agro plus non agro agro income कितनी दी है बोलो 10,000 non agro कितनी दी है 4,50,000 total कितना होगे बोलो 4,60,000 अब इस पे tax की सिस किन से लगाना है optional तो बताना यह normal income की category वाला है की special? normal की category वाला है special अगर होगा तो नहीं लेना है consider नहीं करना है तो बताना क्या हो जागा 0,2,250 at the rate क्या? nil tax amount कितना होगे? nil and next बताना 252,500,000 that means how much? 4,60 at the rate 5% कितना होगे? बताना 2,10,000 का 5% कितना है? 10,500 इसका total कर दिया 10,500 इसको उमने बोला point number 1 समझ मैं चीज़े? नहीं करना है किसी को अच्छे से समझ लो पर point number B tax on बताना क्या करेंगे? aggro income plus basic exemption limit अब बताना aggro कितना मेरे पास? 10,000 है और basic कितना हो जाएगा? 0,500,000 रुपए total कितना हो गया? 3,50,000 तो 0 to 250 बताईएगा कितना? sorry, 2,60,000 तो add the rate क्या हो गया? निल निले माउंट हो गया और 2,50,000 से कहा तक? 2,60,000 add the rate कितना? 5%? 500 अब बताना point number B कितना हो गया? 500 यहां तक बताना किसी कुड़ा उटे? बोलो अब क्या करेंगे? tax is equal to हो जाएगा A minus B 10,500 minus 500 कितना हो गया? 10,000 यहां तक ले? 10,000 बताना 10,000 और इसमें add करेंगे tax on special income अगर है तो कितना हो गया 10,000? अब बताना rebate आएगा कि नहीं आएगा? rebate के लिए हम total income चेक करते हैं और total income कितनी है? 5,000,000 के अंदर है तो rebate आजाएगा 87 एगा और कितना आजाएगा? 10,000 पूरा minus कर दिया तो tax amount कितनी हो गई? निल फड़फट इसको compute करेंगे लेकिन ये बताना हमें ये partial integration process कब लगाना है? जब हमारे पास agro income है agro income कहां पे है? in India in India है agro income और वो भी कितने से ज़ादा है? 5,000 से ज़ादा है clear? और दूसरी condition को SSC must be individual HOF, AOP and BOI and third condition non agro non agro special ये normal normal non agro हमारा क्या होना चाहिए? basic exemption limit से ज़ादा अगर ये तीन condition satisfied हो गया है then you have to apply the partial integrations clear? इसको note करेंगे जड़ा है ये ज़ादा है रहादा है झाल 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 कर्समेंट कर सक्रिंट झाल क्याल छोल यह सत आल Compute Tax Liability of Mysteries इसे, from the following informations Agro Income है 8,000, Non-Agrom Income है 4,97,000 और यह Non-Agrom Normal वाले है Normal Income अच्छा कौन सी scheme से आपको Compute करना है लिटरी Optional यह इसको बोलते है सिट आप दूसरा कौन सौर्ट है बोलो Default under section 115 BAC दो नो करने से झाइ झाइ मैंप téज product पोका कौन से साथ कंडिशन चेक करना अगर तीन कंडिशन स्रेडिस्पाइड हो गया क्यूपी कर दिशन छिभ कर दादेड हो गया गया अगरो। झाल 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 चलो हो गया कितना रहा आप्सिनल है एक हजार एक हजार रुपर और रुपते हैं आप्सिनल में निल है और डिफॉल्ट में भी निल है अचलो हो ऑपशिनल कर ले बताना इंटीगरेशन होगा कि नहीं होगा क्यों होगा क्यों होगा टीन कंडिशन्स हमारी शटिस्पाइट है तो बताना तो हम टैक्स लाइबिल्टी इंटीग्रेशन वाले से करेंगे और अगर integration applicable नहीं हुआ तो कौन से वाले करेंगे जैसे करते चले आ रहे थे तो अज़ो solution computation of tax liabilities computation of tax liabilities बताना यहाँ पर लिखेंगे सबसे पहले क्या आज़ेगर point A tax on agro income कितनी है 8000, non agro 497 तो total हो गया कितना मेरे पास 5,5,000 0,2 क्या हो जाएगा बताएगा 50, at the rate क्या हो जाएगा nil, यह हो जाएगा nil, और 252 क्या हो जाएगा हमारे पास 5 lakhs हो जाएगा at the rate क्या हो जाएगा बताना 5% कितना हो गया, कितना हो गया तो बताना, हम यहाँ पे आजाएगा 0 to 250 at the rate क्या, nil amount कितना हो गया, nil and now 252 258 at the rate 5% कितना हो गया, 400 इसका total कर लिए हमने, B, तो बताना A- क्या हो गया, B 12,900 यह यह है 12,3100 तेरे जर सो रुपए तेरे जर सो रुपए यहाँ तक क्लियर हो गया, अब बताना हम क्या करेंगे, इसमें रिबेट देंगे की नहीं देंगे, yes, रिबेट अंडर सक्षन 87A बताना, पहली पॉइंट, रिबेट आएगा की नहीं आएगा, आएगा, क्यों आएगा इसकी टोटल इंकम यह देखो कितने है, 4 सतान, 4 लाग, 97 पांच पांच नहीं है वो नहीं देखा है, इधर इंकम नहीं देखना है, इंकम तो हमारा यह देखना है what is the taxable income, what is the total income, total income कितने है, 4 लाग, 97 तो 4 लाग, 97 पांच पांच लाग से कम है, तो रिबेट कितना हो जाएगा, 100% of 13,100, या फिर पॉइंट नमबर 2 के हो जाएगा, 12,500 whichever is क्या हो जागा, लोवर, 12,500, तो बताना कितना हो जाएगा, 600, और प्लस क्या जाएगा, 1, at the rate, 4% कितना, 24 लुप है, total tax liability, आगे 624, जो कि किसी का answer ही नहीं आ था अब तक बताएगा, क्यों सिद्धान्त कहा गलत हो कौन सो अच्छा, आप अपने डिफाल से किया है, आपका क्यों, पांच लाग के उपर नहीं जा रहा है, इंको, जब भी हम रिबेट की बात करेंगे, तो रिबेट टोटल इंकम देखेंगे, और टोटल इंकम इसकी कितनी इस कोश्चन में, 4,97,000 जो की पांच लाग के अंदर है, चलो आजो, डिफोल्ट वाले साथिए, अंडर डिफोल्ट इसकी, अंडर डिफोल्ट इसकी, पताना, अगर डिफोल्ट इसकी में बात करूँ, वापस ही है, पर पॉइंट नमबर ए आ जाएगा, टेक्स ओन, टेक्स ओन कितना, आट हजार, प्लस चाल लाग, 97,000, कितना हो जाएगा, पांच लाग, पांच हजार, बदाना, पांच लाग, पांच हजार, और यहाँ पे आजाएगा, 0 to 250, at the rate rupees, how much, nil, sorry, 250 ने कितना रेगा, मार पास, 3 lakhs, and 3 lakhs at the rate nil, is equal to kya जाएगा, nil, and 3 lakhs to how much, 5 lakh 5,000, at the rate 5% is equal to how much, 10 to 50, and the point number b, आजागा, tax on, बताना, 8,000, plus कितना, 3 lakhs रुपए, क्योंकि यहाँ पे basic exemption limit क्या होता है, 3 lakhs रुपए, तो 0 to 3 lakhs, at the rate nil, is equal to nil, और 3 lakhs to कितना, 3 lakhs, 8,000, at the rate 5%, रुपए, how much, 400, point number a, point number b, तो बताना, a minus b, कितना हो गया, 9,850, और यहाँ पे आज अगर rebate, under section 87a, बताना, कितना, 100% of 9,850, या फिर point number 2, कितना, 25,000, whichever is lower, 9,850, यह हो गया, मान पास nil, बताना, यहाँ तक क्लियर, जिसको doubt हो, वो doubt किता है, बताना, यहाँ तक किसी good out है, क्यों, सिवांगी, बताईए, जब भी rebate की बात होगे, तो rebate, हमें यह नहीं देखना, कि कितने पर tax लगाई जा रहे, rebate हमें क्या देखना है, कि हमारी total income कितनी है, और कौन सी total income, taxable वाला, नकी exempted वाले, आजो, एक और example करते हैं, बचलो, लिखेंगी, compute, tax liability of mistery is here, for the previous year 23, agro income है 1,00, non agro है 4,90, short term capital gain, triple one है, 50,000, long term capital gain, under section 112, 1,12, 1,00, रुप है, और casual income है, 25,000 रुप है, चली, forever start करेंगे, बड़ी, वाले, बढ़री देखने लेखने, अब़री, पही जीघके लेखने, wasn't in the future, बव़्री, झाप है, लेखने, वेखने, ख्व़री, एक शेखने, वाले, याले, वेखने, बव़री, याले, झाल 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 चली होगे किस से करना default या फिर optional optional से करना दोनों से ख़ल लिया जागा दोनों से ख़ल लिया जागा अली हो जागा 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 है झाल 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 सिप्टाउट सी कितना रहे क्लिएअगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगग झाल झाल 40 200 चोबी सिजाख मानसो 44 200 हाँ इभाई से इभाई इभाई बताना सबसे पहले सिप्ट आउट से जाएंगे तो टोटल इंकम कितनी आ रही है? टोटल टोटल तो यहां से आ तक हो जाएगा 5,75,000 अच्छा अब यहां पर बताना नॉर्मल इंकम कितनी हो जाएगे? 4,90,000 अग्र इंकम कितनी हो जाएगी बताना? दस एक लाग रुपे अब यह बताना में टेक्स लिएबिल्टी के लिए पाइट से लिए इंटिग्रेशन इस एप्लिकबल और नॉर्मल इंकम कितनी हो जाएगे? बेसिक एग्जम्शन से कौन सी स्कीम में है? सीप्ट आउट में सीप्ट आउट में बेसिक एग्जम्शन क्या होगा? 250, 250 से जादा है और एग्ग्रो हमारा 5000 से जादा है और परसन कौन है? इंडिविज्वल है, पार्षिल इंटिग्रेशन इस एप्लिकेबल और नॉर्मल इस और जब पार्षिल इंटिग्रेशन होगा तो हम कैसे करेंग सबसे पहले पॉइंट नमबर वन, टैक्स आजाएगा, टैक्स और एग्ग्रो कितना? एक लाग रुपे और नॉन एग्ग्रो कितना? चाल लाग 90,000 तो तो तोटल पांच लाग नबबे पी टैक्स, जीरो टू क्या हो जाएगा बताना? 250, एट दे रेट निल और एमांट क और पांच लाग से कहां तक हमारा? पांच लाग नबबे हजार, एट दे रेट 20% कितना अगया? 18,000 और इसका टोटल कर दिया तो कितना हो गया? 30,500 हो गया, इसको बोलते हम लोग पॉइंट नमबर A, अब बताना क्या करेंगे? टैक्स और एक लाग रुपे प्लस, बेसिक एक लाग रुपे लाग पचास हजार, जीरो टू, 250, एट रेट निल, एट 252, 350, एट रेट 5% कितना हो गया? 5000, अब बताना इसका टोटल किया तो 5000 हो गया, अब बताना टोटल A माइनस B, 30,500 माइनस 5 कितना हो गया? 25,500, इसमें एड करेंगे न, टैक्स और क्या? इस स्पेशल इंकम, इस स्पेशल इंकम कौन कौन सा है? स्टी सीजी है, स्टी सीजी, अंडर सिक्षन ट्रिपल वन एक इतना दिया हुआ है? 50,000, एट रेट 15% कितना हो गया? 75,000, इसके बताना ल्टी सीजी 112, दस हजार, तो ल्टी सीजी अंडर सिक्षन 112, दस हजार, एट रेट 20% कितना हो गया? 2000, और कैजूल इंकम दिया है 25,000, तो कैजूल इंकम 25,000, एट रेट 30% 7,500, यह तोटल कितना हो गया? बताना, 42,500, और प्लेस क्या करेंगे हम लोग, हेक लगा देंगे, एट रेट 4% कितना? 700, टोटल हो गया 44,200, इज टेक्स लिएबिल्टीज, यहां तक क्लिर? डिफॉल्ट में कितना आ रहा है 27,500, चलो यहां तक बताना, यहां तक किसी वड़ाउट, डिफॉल्ट हो गया, रिना, चलो इस टार्ट को डिफॉल्ट, यहां तक आ रहा है गिने किसी कड़ाउट है, चलो फड़ापटेस को कम्पूल कर, 2000, 2000, 2000, 2005, पर लोगाउट करो बेबी जी, रिना, चलो, डिफॉल्ट करो, क्यों साथ ची हो गया तक, पॉइंट नमबर भी डिफॉल्ट, यह सारा का सारा यहां पर सीखना है, आपको हर चैप्टर के साथ मिलेगा ध्यान रखना, इसलिए मैं इसको सिखा रहा हूँ, डिविडेंट करा है तो भी मिला, एग्रो करा है तो भी मिलेगा, जितना चैप्टर करा हूँगा, सब के साथ टेक्स लिएबिल्टी, सारे चैप्टर के साथ मैं एट करता जाओ, बताना, डिफॉल्ट स्कीम, टेक्स और फाइप्लेक नैंटी थाउजंट, जीरो टू, कितना हो रहा है, 27,560, 27,560, चलो यह कितना हो गया, 40,000, 45,000, 14,500, पाइप्लेक नैंटी बताना, टेक्स और कितना हो जाएगा हमारा, 4,00, 0,00, टू, 3,00, ने रहा है, 3,00, टू किया, 4,00, at the rate 5%, 5,000, total किया कितना हो गया, 5,000, ए माइनस भी कितना हो गया, 19,500, अच्छा, 9,500, 9,500, प्लस क्या करेंगा बताना, टेक्स और, स्पेशल इंकम, HTCG, अंडर सेक्षन, 1,1, ए कितना है, पच्छास हजार, at the rate 15%, 35,000, LTCG, अंडर सेक्षन, 1,1, 2, 25,000, 10,000, 10,000, at the rate 20%, कितना हो गया, 2,000, पताना, casual income, कितना है, 25,000 है, at the rate 30%, 75,000, कितना हो गया गया, 17,000, अरी, यहां पर है न, 26,500, यहां से यहां तक का टूटल, 26,500, रिबेट आये का कि नहीं आयागा, रिबेट अंडर सेक्षन, 87,A, आये का कि नहीं आयागा, इसकी टोटल इंकम कितनी है, और डिफॉल्ट में रिबेट के लिए क्लिए क्या होगा, 7,000, तो रिबेट अंडर सेक्षन, 87,A, 100% of, 26,500, या फिर क्या हो जाएगा, 25,000, whichever is क्या, लोगर 25,000 का रिबेट, एक हजार, पांचो रुपए, या था, अब प्लस क्या करेंगे हम लोग, हेक लगाएगे, अब अब इबेट इबेट, इबेट 4%, 60 रुपए, कितना हो गया, 1500, और इधर कितना आ रहा था, 2560, उसके पिछी रीजन क्या है, आपने 25, 27, 560 कम्प्यूट किया, और डारेक्टली क्या किया, 25-25, 25 पर तो अलेडी क्या लगा हुआ है, हेक लगा हुआ चार्ट परस्ट, तो नोट करो फटफट, कितना है आंसर, 1560 पर, अभी तक भी बताओ, आंसर करेक्ट नहीं आ रहा, तो इसे चैप्टर में कोर्च गया है, कोई बात नहीं, मैं पता है, वो गलतिया होती रहेगी, इसलिए इसको पहले चैप्टर में कवर कराते हैं, और फिर कहां तक जाएंगे लोग, लास्ट नहीं नेक्स हो जो, एक ही कोईशन नोट करना है, लिगें, कंप्यूट टैक्स लिएबिल्टी अप मिस्टर इजे, वो असेस्मेंट यह, शोबिस परचेश, प्रम दी फॉलिएंट इन्वर्मेशन, इंकम फ्रम सैलेरी हैं, इंकम फ्रम सैलेरी हैं, दस लाख रुपए, अग्रो इंकम पांच लाख, कैजूट इंकम हैं, एक लाख पचास हेजार, एक लाख पचास हेजार, लॉंग तम कैपिटल गिन अंडर सेक्शन वन वन टू है, रही लाख रुपए, पीजीबीप है एक करोर पिचतर लाख बन करोर सेवेंटीफाई लाइब्स पीजीबीप यह रहेगा मारा होमवर्क यहां तक्लियर अब आज ओ यहां पर नेक्ष्ट कोश्टन चलो ठीक यहां तक्लियर एक रोर पिचत्तर लाख वन करोर सेवेंटीफाइप लेक्स इसी ओर ओमर यहाँ पर बताना हम लोग ने क्या-क्या सीखा दोखो टैक्स लाइबिल्टी कंप्यूट करने का क्या-क्या सीखा है there are two method एक तो हमारे पास कौन सा method है simple है और एक कौन सा है integrations integrations तबायगा जब हमारे पास agro income है agro income in India या outside India in India है अगर outside India है तो बताना वो हमारी income कौन सी income बन जाएगी income from other sources की income वहाँ पर लेके जाके क्या करेंगे taxable और वो normal income की तरह treatment करेंगे और tax liability भी normal income की तरह से हम compute करेंगे अगर हम partial integration की बात करेंगे तो partial integration करने से पहले तीन condition आपका satisfied होना चाहिए the first condition the SEC must be individual HOAOPY BOI and the second condition agro income of that SEC should be extraड रुपेज हो माच 5000 and his non agro income except special income extraड रुपेज हो माच 2 lakhs 50,000, 3 lakhs or 5 lakhs under the sixth out scheme or default scheme है तो कित्ते से जाढ़ा 3 lakh से जाढ़ा होनी चाहिए अगर ये तीन condition satisfied हो गया तो बताना क्या होगा partial integration हो जाएगा अच्छा मान कि चलो तीन condition में से कोई एक condition satisfied नहीं होगा agro income है 4000 रुपे है तो बताना partial integration होगा कि नहीं होगा नहीं होगा जब partial integration नहीं होगा तो tax कैसे compute करेंगे simple value से समझ मागेजी कोई company है company company agro income है 10 लाख non agro है 5 लाख बताना integration होगा कि नहीं होगा क्यों नहीं होगा क्योंकि integration के वाल किस पे है individual HOF, AOP और BY पे और AGP company पे नहीं है firm पे नहीं और LLP पे नहीं है समझ मैं चीज़ अब यहाँ पी यह मुद्दा है अग्रो इंकम का मतलब क्या अग्रो इंकम का मतलब हुआ total agro income total agro income total agro income का मतलब क्या हुआ अगर हमने किसी को अपनी अनाज को बेचा है बेचने से जो मेरे को profit आई है वो वाली agro income या पिर कुछ और हमने अगरी कल्चे production या agriculture activity किया है जिससे income हुई है तो वो वाले agro income agro income का मतलब total total का मतलब अगर agro 5 head की तरह से compute हो रहा है तो 5 head का क्या कर दो आप total करके compute करना पड़ेगा अब यह मुद्धा हुआ है कि sir how to compute agro income क्योंकि जब तक agro income नहीं आएगा तब तक हम partial integration नहीं कर पाएंगे clear तो compute the agro income तो next point पर आता है section 2 clause 1a section 2 clause 1a हमारा क्या कर रहा है ध्यान से देखेंगे अब यह seat भी कल आपको provide हो जाएगा देखो क्या कर रहा है definitions, तीन point है definition 1, 2 है और 1, 3 point है यह third point है, तीन point है यह तीन point है और एक यह देखो चोथा, चार point में हमारा पूरा का पूरा agro income complete हो जागा तो first point क्या कर रहा है ध्यान से दोखो, first point any rent any rent received from agriculture land but land should be used for क्या agriculture purpose, दो point है यहापे दो point निकल का रहा है any rent received from क्या agriculture land अब यह सपोच करो मेरे पास एक agriculture land है मैं पिसानी नहीं करता एक बंदा आया कोन आया, सिद्धान ताता कहता है कि सर आप क्या मुझे agriculture land देंगे हमने कहां देंगे हमने कर देखो भे agriculture land दिया जो करना है कर लो मेरे कोना 20,000 रुपे परमन किराया ते तो बता ना यह जो rent received हुआ from क्या हुआ, agriculture income क्या यह जो rent मेरे पास आ रही क्या यह agro income है की नहीं है है, लेकिन तब है जब उस land को किस purpose से यूच किया जा रहा हूँ agriculture हमने land दिया सिद्धान को हमने का ठीक है 10,000 रुपे परमन मेरे को rent दे देदा, तो rent receive from क्या, agriculture land लेकिन इन्होंने अपने land को सरकस वाले को दे दिया क्या सरकस वाले को देना, is agriculture purpose no, तो क्या वो agriculture income मानी जाएगी, नहीं अगर सिद्धान्त ने उस land पर क्या क्या agriculture process सुरू कर दिया तो बताना क्या वो rent जो हमें मिल रहा है, is my agriculture income or not, yes, is my agricultural income यहां तक clear हूँ चीज़े ऐसे ही सारी चीज़े हम लोग cover कर लेंगे, लेकिन next day पर कर लेंगे, तो definition of क्या हमारे बता रहा है, agriculture income how to identify, कि income is agro income or non agro income, हम करेंगे, यहां तक clear अच्छे यह बताना, support करो, हमनी क्या किया, गेहूं की खेती की है, यह गेहूं छोड़ दो ठीक है, चाय की बात करो, चाय की हमने खेती की तो चाय की पत्ती जो मिली, agriculture process or not, yes चाय को हमने किया किया, पैक किया और पैक किया किया, चाय पत्ती को पेचना सुरू कर दिया, क्या यह भी अगरिकल्चर प्रोसेस है की नहीं है, सारे चीज़े हम लोग कवर करेंगे, clear सुगर केन हमने क्या किया, प्रोड्यूस किया, और सुगर केन को सुगर केन नहीं बेचा, बलकि उसको चिनी बना के क्या कर दिया, हमने करके बेच दिया, क्या यह अगरिकल्चर है की नहीं है, यह सारे चीज़े कवर करेंगे, बट, first of all यह देखना है की, sir, what will be my agriculture income in India तो agriculture income क्या क्या है, सारी चीज़े, चार डिफिनेशन है चारो डिफिनेशन को हम लोग अच्छे से कवर करेंगे अगर उचारो डिफिनेशन में हमारे प्रोसेस अकवर हो गए तो वो हमारे प्रोसेस कौन से बन जाएंगे अगरिकल्चर, और उस प्रोसेस से जितनी भी income मेरे को जनरेट होगी वो income कौन सी income मानी जाएगी अगरिकल्चर income मानी जाएगी यहां तक clear होई चीज़े, तो चलो फटाफट देखो, आज हम क्या करेंगे क्विक एक रिवीजन कर ले दो पॉइंट क्या क्या चीज़े हैं देखो हम लोग ने क्या सीखा, यहां इंटिग्रेशन इंटिग्रेशन आपका तभी पॉसिबल है जब एग्रो इंकम होगी लेकिन एग्रो इंकम कहा क्या होनी चाहिए इन इंडिया, अगर आउटसाइड इंडिया है तो हमारा फुली क्या हो जाएका टैक्सेबल हो जाएगा और टैक्सेबल होने के बाद उस इंकम को कौनसी इंकम बानी जाएगी, हमारी नॉर्मल AGP का है तो बताना और उसके बाद ये agro income 5000 से उपर है और साथ में non agro income except special income हमारी basic exemption limit से ज़ादा है तो हम क्या apply करेंगे partial integration और partial integration की case में tax on agro plus non agro income और फिट tax on agro plus basic exemption limit दोनों का जो difference आएगा plus करेंगे tax on special income तब हमारा जाके बनेगा tax amount और rebate है तो rebate देंगे और अगर हमारा hack है तो hack charge कर दिया जाएगा तब जाके क्या परिएगा tax liability बन जाएगा लेकिन अगर ये तीन condition से एक भी condition fulfill नहीं हुआ तो उस case में हमारा फिर partial integration applicable नहीं होगा फिर कौन सावाला लगेगा जो ह हमने previously पढ़ा हुआ था study material उम्मीद करते हैं सबका आ गया होगा क्यों तो study material के कुछ question आपको हम homework के दे रहे हैं कुछ question करके आना है chapter number one में ही है आपका ये portion chapter number one में चलो अभी नहीं अभी नहीं अभी नहीं अभी थोड़ा सा आउर कर लेंगे उसके बात कर लेंगे चलो फिर आज ये पी क्या करते हैं मैं कोवर करते हैं बाइब भी चलोग